नमस्कार दोस्तों, आज हम फाल्गुन मास की शुक्ल पक्ष की आमलकी एकादशी की कथा श्रवण करेंगे। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। प्राचीन काल की बात है, महर्षि वशिष्ठ जी ने कहा, हे राजन, महान दाता, सब व्रतों से उत्तम और अंत में मोक्ष देने वाला आमलकी एकादशी का व्रत है। यह व्रत फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष में होता है। इस व्रत का पुण्य एक हजार गौदान फल के बराबर है। आमलकी उत्पत्ति भगवान विष्णु के श्रीमुख से हुई है। अब मैं आपको एक कथा सुनाती हूँ, ध्यानपूर्वक सुनिए। प्राचीन समय में वैदिक नाम एक नगर था। उस नगर में ब्राह्मण, वैश्य, क्षत्रिय और शूद्र चारों वर्णों के लोग प्रसन्नतापूर्वक रहते थे। उस नगरी में कोई भी पापी, दुष्चारी, नास्तिक नहीं था। उस नगर में चैत्ररथ नामक एक चंद्रवंशी राजा राज्य करता था। उसके राज्य में कोई भी गरीब नहीं था और नहीं कंजूस था। उस राज्य के सभी लोग विष्णु जी के भक्त थे। वहाँ के छोटे बड़े सभी निवासी प्रत्येक एकादशी का व्रत रखते थे। एक बार फाल्गुन मास की शुक्ल पक्ष की एकादशी आमलकी एकादशी आई। उस दिन राजा राज्य के सभी लोगों ने एकादशी का व्रत किया। राजा अपनी प्रजा के साथ मंदिर में जाकर कलश स्थापित करके तथा धूप, दीप, पंचरत्न, छतर की छतरी का पूजन करने लगे। हे धत्री, आप ब्रह्मा स्वरूपा हैं, सभी पापों को नष्ट करने वाली है। आपको मेरा नमस्कार है। आप मेरा अर्घ स्वीकार करो। आप श्री रामचंद्र जी के द्वारा सम्मानित हैं। मैं आपसे प्रार्थना करता हूँ, मेरे सभी पापों को हरण करो। उस मंदिर में रात को सभी ने जागरण किया। रात के समय उस जगह एक बहेलिया आया। वह महापापी था। अपनी कुटुंब का पालन वह जीव हिंसा करके करता था। वह बैठकर मंदिर में भगवान विष्णु की कथा सुनने लगा। वह एकादशी का महात्म्य जानने लगा। इस प्रकार उस बहेलिए ने सभी के साथ बैठकर पूरी रात जागरण करके व्यतीत की। प्रातःकाल सभी लोग अपने अपने निवास स्थान पर चले गए। कुछ समय के पश्चात उस बहेलिए की मृत्यु हो गई। उसने जीव हिंसा की, इस कारण वह घोर नरक का भागी था। परंतु उस दिन आमलकी की एकादशी का व्रत तथा जागरण के प्रभाव से उसने राजा विदुरथ के यहाँ जन्म लिया।
उसका नाम वसुरथ रखा गया। दान देना उसका नित्य कर्म था। एक बार राजा वसुरथ शिकार करने के लिए गए। कुछ समय पश्चात पहाड़ी डाकू वहां आए और राजा को अकेला देखकर मारो मारो चिल्लाते हुए राजा वसुरथ की ओर दौड़े। इतना कहकर वह डाकू राजा को मारने लगे और उन पर अस्त्र शस्त्र का प्रहार करने लगे। कुछ देर बाद प्रभु की इच्छा से उन डाकुओं के अस्त्र शस्त्र उन्हीं पर प्रहार करने लगे, जिससे वो मूर्छित होकर जमीन पर गिर पड़े। उसी समय राजा के शरीर से एक दिव्य देवी अत्यंत सुंदर थी और सुंदर वस्त्रों व आभूषणों से युक्त थी। उनकी आंखों से क्रोध की भीषण लपटें निकल रही थी। उन्होंने सभी डाकुओं का समूल नाश कर दिया। नींद से जागते ही राजा ने वहां डाकुओं को मृत देखा। वहां वह सोचने लगे, किसने इन्हें मारा? तभी आकाशवाणी हुई, हे राजन, इस संसार में भगवान विष्णु के अतिरिक्त तेरी रक्षा कौन कर सकता है? इसी आकाशवाणी को सुनकर राजा ने भगवान विष्णु को स्मरण किया, उन्हें प्रणाम किया, फिर अपने नगर को वापस चल दिए। वे सुखपूर्वक राज्य करने लगे। महर्षि वशिष्ठ जी ने कहा, हे राजन, यह सब आमलकी एकादशी का व्रत का प्रभाव है। जो मनुष्य इस व्रत को करता है उसके सब कार्य सफल हो जाते हैं और अंत में वैकुंठ धाम को जाता है। यही आमलकी एकादशी की महानता है। कथा कहने वालों का, कथा सुनने वालों का, सबका भला करना। बोलो Vishnu bhagvan की जय। प्लीज़ लाइक करना एंड सब्सक्राइब करना। हर हर महादेव।